क्या आप भी हैरान हो गए कि ये गमले इतने खूबसूरत और कैसे बना लिए? आंवले का पौधा, आप कोई सा भी पौधा जिसमें आप पूजा करते हैं वो आप इसमें लगा सकते हैं। अपने अपनाना ही पड़ेगा, नहीं तो आपका जो है पेंट जो है वो फैल जाएगा। थोड़ी तो दोस्तों मेहनत है, इसीलिए मेरे किसी जो व्यूवर्स ने ये ऑर्डर पे बनवाया था मेरे से, आप सुख शांति लगा लीजिए। आयत के लिए आपको ये वो लिंक दे दूंगी, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा कि मुझे इसे ही मेरे परचेज कर लिए, क्योंकि उन्होंने स्पेशली डिमांड पे बनवाए थे। वार्निश दोस्तों वाइट कलर का है, आप ध्यान देंगे ना थोड़ी देर बाद ये सूख जाएगा और मैंने ये ऑनलाइन परचेज किया था।
क्या आप भी हैरान हो गए कि ये गमले इतने खूबसूरत और कैसे बना लिए? तो आज दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको इसका पूरा तरीका कि मैंने इसको किस तरीके से कौन सा पेंट यूज़ करा है, किस तरीके से जो जो चीज़ें इसमें यूज़ की हैं वो सब आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो आप भी फटाफट से अपने गमलों को कर लीजिए तैयार। ये इतने प्यारे गमले हैं दोस्तों, अगर एक बार अपने गार्डन में बना लिए ना तो सभी जो पड़ोसी हैं, जो रिलेटिव्स हैं, सबकी निगाहें आपके इस गमले में हैं। तो संभाल के रखिए, नहीं तो नज़र लग जाएगी। दोस्तों इन गमलों में ना आप बहुत सारे जो भी आपके डिवोशनल, आपके जो धार्मिक पौधे होते हैं, यानी कि तुलसी, शम्मी, आपका आंवले का पौधा, आप कोई सा भी पौधा जिसमें आप पूजा करते हैं वो आप इसमें लगा सकते हैं। वैसे तो आप सभी पौधे इसमें लगा सकते हैं, मगर इसमें वो पौधे बहुत सुंदर लगेंगे जिसमें आप पूजा वगैरह करते हैं। तो इसमें रेड और वाइट का कॉम्बिनेशन मैंने लिया है, एक्रेलिक कलर लिया है, स्टेंसिल लिया और एक ये स्पॉन्ज लिया है, जिसकी सहायता से हम बनाने वाले हैं ये प्यारा सा पॉट। तो नो झंझट, नो, अगर आपको कोई ड्राइंग करनी नहीं आती है ना, आप अनएक्सपीरियंस्ड है तो आप इसे बना सकते हैं। थोड़ा सा सावधानी तो दोस्तों हर चीज़ में करनी पड़ती है, तो मैं भी वही धीरे धीरे लगी हुई हूँ। वीडियो को थोड़ा सा फास्ट किया है दोस्तों, बनाने में मुझे लगा था डेढ़ घंटा एक पॉट को। तो पेंट करने के बाद इसकी डिज़ाइनिंग करने में मुझे डेढ़ घंटा लगा था। तो हर एक बार स्टेंसिल को यूज़ कर रही हूँ और फिर वॉश करने जा रही हूँ, फिर स्टेंसिल को यूज़ करती हूँ, फिर वॉश करने जा रही हूँ। तो ये जो है ना तरीका आपने अपनाना ही पड़ेगा, नहीं तो आपका जो है पेंट जो है वो फैल जाएगा। तो मैं जो जो चीज़ें मैंने यूज़ करी है और अपने एक्सपीरियंस के साथ मैं आपको शेयर कर रही हूँ, वैसे वैसे आप करिए। दोस्तों सबसे पहले आप जो आपका एक्रिलिक कलर है उसको लगभग 15 से 20 मिनट पहले ना आप किसी कटोरे में या किसी प्लेट में ना फैला दीजिए, ताकि वो थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। अगर वो थिक हो जाएगा तब आपकी स्टेंसिल जो है बहुत अच्छे से डिज़ाइन आएंगे और वो की उभर के डिज़ाइन आएंगे, नहीं तो ये क्या है पतला पतला होता है और स्टेंसिल्स में फैल जाता है। तो ये है पॉइंट नंबर वन, तभी आप इस डिज़ाइंस को बना पाएंगे एक्रिलिक कलर से, क्योंकि मैंने ना एक्रिलिक कलर से ही बनाया। मुझे एक्रिलिक कलर बहुत पसंद है, मैं आपको क्या बताऊं, मेरे जितने DIY हैं सब में मैं एक्रिलिक कलर यूज़ करती हूं। और दोस्तों आपने देखा ही होगा कि ये वाइट कलर का मेरा गमला था और उसमें मैंने इनामल पेंट यूज़ करा है रेड कलर का, और उसको एक बार में नहीं, दो बार, तीन बार में ये मेरे को प्रॉपर रेड मिला है। तो थोड़ी तो दोस्तों मेहनत है।
इसीलिए मेरे किसी जो व्यूवर्स ने ये ऑर्डर पे बनवाया था मेरे से, तो उस उनका जो है वो ऑर्डर कंप्लीट हुआ। ये देखिए गणेश जी भी मैंने इसमें बनाए क्योंकि एक धार्मिक गमला है तो इसमें ये चीज़ें तो बहुत अच्छी लगती है। अगर आपके पास स्वास्तिक की स्टेंसिल है, आप स्वास्तिक की स्टेंसिल भी यूज़ कर सकते हैं, इससे बहुत अच्छा गेटअप आता है दोस्तों। और ये गमला इतना खूबसूरत है ना, अगर आपके पड़ोसी की निगाहें ना ठग आपकी थमे तो मेरा नाम बदल देना दोस्तों। इतना यूनिक और आपका खुद से बनाया हुआ है गमला इतना प्यारा लुक देता है दोस्तों। इसमें तुलसी लगाना, आप शम्मी लगाना, आप आंवले का पौधा लगाना, बहुत ही प्यारा लगता है, बहुत ही प्यारा लुक। आप सुख शांति लगा लीजिए, आप बहुत ही प्यारा लुक है। मैंने इसमें दो टाइप के डिज़ाइन बनाए हैं, दो टाइप की स्टेंसिल्स यूज़ करी है। प्रॉपर पूरा गमला सेम है, मगर गणेश जी के साथ में जो स्टेंसिल्स यूज़ कर रही हूँ वो मैंने दो टाइप की यूज़ करी है। स्टेंसिल्स के लिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिंक लिख के सेंड कर दीजिए, मैं आपको साइट का लिंक सेंड कर दूंगी जिससे कि आप परचेज़ कर सकें और आपको कोई परेशानी ना हो। तो नौ ये कोई स्पॉन्सर नहीं है वीडियो, बट फिर भी मैं आपकी सहूलियत के लिए आपको ये वो लिंक दे दूंगी। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा कि मुझे इस स्टेंसिल्स का लिंक चाहिए। एक्रिलिक कलर आपको दोस्तों स्टेशनरी से मिल जाएंगे, नॉर्मली ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का आपको इसकी एक छोटी सी डब्बी मिल जाती है बस। दो देखो दोस्तों कितना प्यारा लुक है। अगर आप बाहर इस पॉट को लेने जाए ना तो हज़ारों की कीमत लगा देते हैं, बट मैंने अपने व्यूअर्स के लिए बहुत अच्छे प्राइजेस लगाए हैं इसके, और उन्होंने ये दोनों गमले ही मेरे परचेज़ कर लिए क्योंकि उन्होंने स्पेशली डिमांड पे बनवाए थे। उसके बाद दोस्तों इसको करना है हमने पक्का, क्योंकि एक्रिलिक कलर ना थोड़े से इनामल कलर के अकॉर्डिंग इतने लॉन्ग लास्टिंग नहीं होते हैं, मैं साफ बताती हूँ आपको। बट अगर कोई डिज़ाइनिंग करनी है तो इसके अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं है, हमें एक्रिलिक कलर ही यूज़ करने पड़ते हैं। तो मैं इसमें करने जा रही हूँ वार्निश, और ये वार्निश दोस्तों वाइट कलर का है, आप ध्यान देंगे ना थोड़ी देर बाद ये सूख जाएगा और ये बिल्कुल एब्जॉर्व कर लेता है अपनी डिज़ाइनिंग के अकॉर्डिंग। वाइट है तो कोई भी आपका जो है, आपका जो डिज़ाइनिंग वगैरह उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती, उसमें कोई भी कलर नहीं आता है, इसका अपना एक प्रॉपर कलर है वाइट। ये आपको नॉर्मली ऑनलाइन में ही मिलेंगे या तो कोई DIY शॉप वगैरह हो तभी मिलेंगे। मैंने ये ऑनलाइन परचेज़ किया था, अगर इसके लिए भी आपको लिंक चाहिए तो मैं आपको इसका लिंक भी दे दूंगी आपकी सहूलियत के लिए, ताकि आपको परेशानी ना हो। और अगर आप बनाना चाहते हैं तो ज़रूर बनाइए। तो दोस्तों यही कहूँगी, मेरी रिक्वेस्ट पे एक बार ज़रूर ट्राई करना। हाँ, अगर आप नहीं बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं और नहीं बना सकते हैं तो मैं ये जो पॉट्स हैं वो ऑर्डर पे आ, बनाती भी हूँ, I mean order लेती हूँ। तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम के इनबॉक्स में यानी कि डीएम में। मैं यहाँ पे जवाब नहीं दे पाऊँगी इसका कोई भी, आप मुझे वहाँ पे इसकी सारी क्वेरीज, इसके प्राइजेस वगैरह के बारे में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा आपको इन दोनों में से जो भी पॉट है मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। बहुत मेहनत लगती है दोस्तों इसमें, ये अभी आपकी इतनी सी छोटी सी वीडियो मगर मेहनत बहुत लगी है। तो दोस्तों वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए।